आगामी 7 दिसंबर से विधानसभा के शीतकालीन सत्र की शुरुआत होने जा रही है, जिसके चलते कड़े सुरक्षा इंतजाम किए गए हैं, जिसका जायजा लिया हमारे संवाददाता ने।
दर्शकों, आगामी सात तारीख से जो है शीतकालीन सत्र को शुरुआत होने जा रही है। महाराष्ट्र के विधान परिषद के शीतकालीन सत्र को शुरुआत होने जा रही है, जिसके चलते कि विधान परिषद की उपसभापति नीलम गोरे ने सभी प्रशासकीय प्रबंधों का जायजा लिया। उसी श्रृंखला में इस वक्त पहुंच चुके हैं विधान भवन में, जहां की सुरक्षा, कड़ी सुरक्षा यहाँ लगाई गई है ताकि किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना यहाँ ना हो, किसी भी प्रकार का जो है आंदोलनकारियों को, साथ ही साथ पूरे प्रशासन को किसी भी प्रकार का जो है नुकसान ना हो, इस बात की पूरी एहतियात यहाँ की गई है। चार चौबन व्यवस्था यहाँ की गई है। जिस प्रकार से आप देख पा रहे हैं विधान परिषद का शीतकालीन सत्र को शुरुआत होने जा रही है, जहाँ की गार्ड से लेकर सभी सुरक्षाएं आप देख पा रहे हैं। आंतरिक तस्वीरें आप जिस, जिस प्रकार से देख पा रहे हैं, पूरे कड़े जो है इंतजामात इस वक्त किए गए हैं।
इस शीतकालीन सत्र में कई मुद्दों पर चर्चा होने वाली है तो कई आंदोलनों की भी संभावना तेज होती जा रही है, जिसके चलते विधान भवन की अंतरिम सुरक्षा पर बड़ी मात्रा में ध्यान दिया गया है। जहां बाहर की दीवारों पर लोहे के पत्थरों से सुरक्षा दीवारें ढकी गई है, तो अंतरिम तस्वीरों में अभी से प्रवेश संबंधी बंदोबस्त किए गए हैं। गौरतलब है कि आगामी शीत सत्र के मद्देनजर विधान भवन की सुरक्षा में मुंबई पुलिस यंत्रणा सज्ज हो चुकी है।
तो दर्शकों, सात तारीख से 22 तारीख तक चलने वाली शीतकालीन सत्र में किस प्रकार से मुद्दे उठेंगे और क्या ये देखना काफ़ी रोचक रहेगा, जिसका जायजा भी विधान परिषद की उपसभापति नीलम गोरे ने सभी प्रबंधकीय प्रशासकीय अधिकारी को निर्देश दिए हैं ताकि किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना ना हो, साथ ही साथ जो है शीतकालीन सत्र सफल एवं संपन्न हो। इसके साथ कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ मैं मनीष टेमरे, INBCN NEWS के लिए nagpur.